Sir adjustment number one, closing stock. Closing stock आपके दो जगह गिवन हो सकते हैं। सर कहां कहां गिवन हो सकता है? हो सकता है ट्रायल बैलेंस में हो और हो सकता है एडजस्टमेंट में हो। ट्रायल बैलेंस में होगा तो हमेशा सिंगल एंट्री होगा और वो जाएगा आपका बैलेंस शीट के एसेट्स में। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो वो दो जगह जाएगा, एक जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में और दूसरा जाएगा बैलेंस शीट के एसेट साइड में। सेम अमाउंट जाना है, लेकिन कई बार यहां पे आपको दो वैल्यू दे देता है, एक परचेज प्राइस और एक मार्केट वैल्यू, यानी कॉस्ट प्राइस और मार्केट वैल्यू। तो आपको कौन सा वैल्यू इसमें से पिक करना है जो दोनों में से कम रहेगा, which ever is lower. Sir ये कहां लिखी है बातें? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू हमें ये बोलता है कि ऐसे करने को, इसलिए हम इस तरीके से ट्रीट करते हैं। चलिए sir, adjustment number two. Sir adjustment number two क्या है हमारा? हमारा है आउटस्टैंडिंग। इसके बहुत सारे नाम हैं, आउटस्टैंडिंग कह लो आप, या फिर एरियर कह लो, अनपेड कह दो, पेबल कह दो, ड्यू कह दो, नॉट पेड कह दो। तो ये भी दो जगह गिवन हो सकता है आपको। एक हो सकता है हमारा कहां पे, ट्रायल बैलेंस में। तो ट्रायल बैलेंस में हुआ तो एक ही एंट्री करेंगे सर, एक एंट्री कहां पे करेंगे, लाइबिलिटी साइड में बैलेंस शीट के। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो दो हो जाएगा, एक तो ऐड हो जाएगा एक्सपेंस में, चाहे ट्रेडिंग हो चाहे आपका पी एंड एल हो, दूसरा चला जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। ये किसका एडजस्टमेंट था सर final account में? ये था हमारा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का। एडजस्टमेंट नंबर तीन, थर्ड एडजस्टमेंट क्या है सर? थर्ड एडजस्टमेंट देखा जाए तो प्रीपेड का, प्रीपेड बोल लो या फिर अनएक्सपायर्ड बोल लो या रिलेटेड टू नेक्स्ट मंथ बोल लो। तो सर ये एडजस्टमेंट अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो सिंगल एंट्री जो कि जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में, लेकिन अगर हुआ ये एडजस्टमेंट में तो दो, एक लेस हो जाएगा एक्सपेंस से, किस एक्सपेंस से सर? ट्रेडिंग में हुआ तो ट्रेडिंग वाले से और पी एंड एल वाला हुआ तो पी एंड एल से। दूसरा चले जाएगा कहां पे सर ये? दूसरा चले जाएगा हमारा बैलेंस शीट के एसेट्स में। चलिए एडजस्टमेंट नंबर कौन सा है? चार, डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन की बात करें तो अगेन दो जगह हो सकता है सर, एक हो सकता है बैलेंस शीट के एसेट्स में, सॉरी एक हो सकता है ट्रायल बैलेंस में और एक हो सकता है आपका एडजस्टमेंट में। ट्रायल बैलेंस में हुआ तो सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में दिखाना है। अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो दो जगह एंट्री कर देंगे सर। कहां कहां एडजस्टमेंट में होगा तो दो जगह एंट्री करेंगे। सबसे पहले तो लेस कर दीजिए एसेट से जिस एसेट्स पे डेप्रीशिएशन लग रहा है। दूसरा, आप जितना अमाउंट आपने लेस किया है सिर्फ वही अमाउंट कहां दिखा दीजिए, बैलेंस शीट के डेबिट साइड मैंने लिख दिया है, बाकी मुझे यहां पे क्या लिखना चाहिए सर, बैलेंस शीट के एसेट साइड लिख देना चाहिए। अच्छा ये प्रॉफिट एंड लॉस ठीक है, तो बैलेंस शीट के आपका एसेट साइड में क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा।
अगला पॉइंट बात करते हैं हम provision for depreciation. Provision for depreciation हो सकता है ट्रायल में या हो सकता है आपका एडजस्टमेंट में। ट्रायल में हुआ तो आपने क्या करना है, लाइबिलिटी साइड में दिखाना है। एक और ऑप्शन यहां पे अवेलेबल है सर, आप लाइबिलिटी साइड में नहीं दिखाना चाहते तो आप कर दीजिए सीधा less from. Sir less from कहां से कर दें, एसेट्स में से। दूसरा ये भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। दूसरा अगर एडजस्टमेंट में वो तो दो एंट्री करेंगे। एक एंट्री क्या होगा सर, या तो हमें क्या करना है, एक तो debit side P and L के अंदर दिखा देंगे। दूसरा आपके पास अगेन दो ऑप्शन होता है, या तो आप लाइबिलिटी साइड दिखा दीजिए इसको, या फिर आप क्या करिए एसेट्स में से माइनस कर दीजिए। इसका मतलब अगर ये वाला फॉलो किया है तो इसके लिए ये ट्रीटमेंट हो जाएगा, और ये वाला फॉलो किया है तो इसके लिए ये ट्रीटमेंट हो जाएगा। बड़ी सिंपल सी बात है। इसके बाद चलिए सर कौन से एडजस्टमेंट की बात करते हैं, छह। एडजस्टमेंट नंबर छह था बैड डेट्स का। तो बैड डेट्स अगर हुआ तो अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो एक ही जगह जाना होता है सर, कहां, अपना पी एंड एल के अंदर, और वो भी डेबिट साइड। और अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री। सबसे पहले तो आप माइनस कर दीजिए, किससे माइनस कर दीजिए, डेटर से। उसके बाद जो अमाउंट माइनस किया उसे कहां दिखा दीजिए आप, प्रॉफिट एंड लॉस के debit side. Adjustment number सात sir, provision for doubtful debts. Provision for doubtful debts हुआ तो अगर आपका होता है ट्रायल बैलेंस में तो ये होता है पुराना प्रोविजन, जो अंदाजा लगाया था वो हो नहीं पाया, उस प्रोविजन की बात कर रहे हैं, तो इनकम के तरीके से रिकॉर्ड करना है। अगर आपका ट्रायल बैलेंस में हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के कहां लिखेंगे सर, क्रेडिट साइड में। लेकिन अगर आपका एडजस्टमेंट में हुआ तो ये करंट ईयर का होता है, पुराना नहीं होता, तो एक तो माइनस कर देंगे आप एसेट्स में से, और दूसरा आप प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में दिखा देंगे इसको। Sir adjustment number आठ, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, और साथ के साथ मिलके क्या आ जाए हमारा प्रोविजन फॉर आपका बैड डेट्स और प्रोविजन फॉर डिस्काउंट। अगर ऐसा हुआ ट्रायल बैलेंस में अगर हुआ तो provision for doubtful debts credit, provision for discount credit, और बैड डेट्स कहां जाएगा, डेबिट होगा। यानी बैड डेट्स तो सर कहीं भी हो जाएगा डेबिट। एडजस्टमेंट में हुआ तो सबसे पहले हम डेटर को सीक्वेंस से माइनस करेंगे। डेटर में से पहले क्या माइनस करने वाले हैं सर, पहले माइनस करेंगे बैड डेट्स, फिर क्या माइनस करेंगे प्रोविजन, फिर क्या माइनस करेंगे डिस्काउंट। लॉजिकली ये मैंने क्लियर भी किया है आपको, और सारा अमाउंट जो माइनस किया है आपने सब पी एंड एल के डेबिट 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 में चला जाएगा। तो अभी तक हमने बस ये एडजस्टमेंट डन कर लिया है।